नमस्कार, गोड्डा झारखंड समेत देश दुनिया की बड़ी खबरों में आप सबों का स्वागत है।
मात्र एक लड़की को लेकर राजधानी ट्रेन पहुंची रांची, जानिए क्यों रेलवे ने किया ऐसा फैसला। झारखंड में पारा शिक्षकों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी, पारा शिक्षकों की नौकरी अब साठ वर्ष, जानिए अब कितना मिलेगा मानदेय।
प्रधानमंत्री आवास योजना का आवेदन कैसे करें, जानिए क्या है इसकी प्रक्रिया।
पीएम जनधन योजना के छह वर्ष पूरे होने पर केंद्र सरकार ने जनधन खाता धारकों को दिया दस हजार का तोहफा। गोड्डा से रांची के लिए बसों में सात सौ रुपया देना होगा किराया। झारखंड में छियालीस हजार के पार कोरोना संक्रमण, होम क्वारंटीन का उल्लंघन करने पर रांची में तीन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज।
देश में एक दिन में तिरासी हजार के पार कोरोना संक्रमण। कौन से राज्य में कोरोना से कितने लोग मरे, पूरी रिपोर्ट देखिए। अब समाचार विस्तार से, लेकिन छोटा सा ब्रेक के बाद।
आप देख रहे हैं Godda jhar News. अगर आप भी झारखंड समेत देश दुनिया की खबरों को जानना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे लाल रंग से सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसे अपने अंगुली से टच करें। टच करते ही आप इस चैनल का सदस्य बन जाएंगे। और अगर रोजाना समाचार सुनना और देखना चाहते हैं तो घंटी की बटन को जरूर दबाएं। दबाते ही सबसे पहले Godda jhar News आपके पास पहुंच जाएगा। जाऊंगी तो जाऊंगी राजधानी एक्सप्रेस से ही, यदि बस से जाना होता तो ट्रेन का टिकट क्यों लेती, बस से सफर कर जा रांची चले जाती, लेकिन टिकट राजधानी एक्सप्रेस का है तो बस मैं इसी से ही जाऊंगी। टाना भक्तों के आंदोलन से डाल्टनगंज स्टेशन पर फंसी राजधानी एक्सप्रेस में सवार अन्यान्या ने यह जिद पकड़ ली। रेलवे अधिकारी भी परेशान हो गए, क्या करें उन्हें समझ में नहीं आ रहा था। अंत में जिद के आगे उन्हें झुकना पड़ा। राजधानी एक्सप्रेस शाम करीब चार बजे डाल्टनगंज से वापस गया ले जाकर गोमो और बोकारो होते हुए रांची के लिए रवाना करनी पड़ी। रात करीब एक बजकर पैंतालीस मिनट पर रांची रेलवे स्टेशन पहुंची। ट्रेन में अन्यान्या इकलौती सवारी थी। नौ सौ तीस यात्रियों में नौ सौ उनतीस को रेलवे डाल्टनगंज से बसों में बसों से गंतव्य की ओर पहले ही रवाना कर चुकी थी। संभवतः रेलवे के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब एक सवारी को छोड़ने के लिए राजधानी एक्सप्रेस ने पाँच सौ पैंतीस किलोमीटर की दूरी तय की। झारखंड के लोग ही बनेंगे राज्य में टीचर, शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो का बड़ा बयान। उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान होगा स्थानीय नीति का आधार। राज्य के पारा शिक्षकों की सेवा शर्त नियमावली को गुरुवार को शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो ने स्वीकृति दे दी। नियमावली में पारा शिक्षकों की सेवा स्थानीयकरण व मानदेय के वेतनमान देने का प्रावधान किया गया है। पारा शिक्षक अब साठ वर्ष की उम्र तक अपनी सेवा दे सकेंगे। उन्हें बावन सौ से बीस हजार रुपये तक का वेतनमान दिया जाएगा। शिक्षक पात्रता परीक्षा में सफल पारा शिक्षकों को वेतनमान पाने के लिए कोई परीक्षा नहीं देनी होगी।
राज्य में शिक्षक पात्रता परीक्षा में लगभग तेरह हजार पारा शिक्षक सफल हुए हैं। शेष शिक्षकों के लिए परीक्षा का स्वरूप क्या है, क्या हो, इसके लिए विधि विभाग से राय ली जाएगी। शिक्षक पात्रता परीक्षा में असफल रहे पारा शिक्षकों के लिए पात्रता परीक्षा का ही प्रावधान रखा जाए या अलग से परीक्षा ली जाए, इस पर अंतिम निर्णय विधि विभाग के परामर्श के बाद लिया जाएगा। प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए आवेदन कैसे करें और क्या है इसका आवेदन की प्रक्रिया, पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहिए। आप ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले प्रधानमंत्री आवास योजना की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। आधिकारिक website P M Y mice dot G O V dot in पर जाने के बाद सिटीजन असिस्टमेंट पर क्लिक करें। अगर आप किसी छोटी बस्ती में रहते हैं तो इसके लिए benefit under other three components पर क्लिक करें। इसके बाद आप अपना आधार नंबर डालें और चेक पर क्लिक करें। इसके बाद अगर आपका आधार नंबर सही है तो आपको अपनी पूरी जानकारी का विवरण सही सही भरना पड़ेगा। सारी जानकारी सुनिश्चित करके सबमिट कर दें। इसके बाद आवेदन की एक कॉपी आप अपने पास रख लें। बता दें कि इस योजना के माध्यम से केंद्र सरकार ने अगले तीन वर्षों में एक करोड़ आवास निर्माण का लक्ष्य रखा है। वहीं पीएम आवास योजना दो हज़ार बीस के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में चार करोड़ घरों का निर्माण कराया जाना है। सरकार के उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्रों में निर्माण कार्य के लिए लोगों को रोजगार का अवसर भी प्रदान किया जाए। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री जनधन योजना के छह वर्ष पूरे होने पर जनधन खाताधारकों को बहुत सी सुविधाओं समेत बड़ा तोहफा दिया है। पीएम जनधन योजना के अंतर्गत अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार अठारह के बाद खोले गए जनधन खातों में रुपए कार्ड पर बीमा कवर दिया है और इसके साथ ही ओवरड्राफ्ट की सीमा भी बढ़ा दी गई, जिसमें पहले पांच हजार रुपये दिए जाते थे लेकिन अब दस हजार रुपये दिए जाएंगे। जितने भी देश के जनधन खाता धारक हैं सबों को दस दस हजार रुपये दिए जाएंगे। एक सितंबर से राज्य के अंदर बसों का परिचालन शुरू हो गया है। कोरोना संक्रमण काल में शारीरिक दूरी का पालन करते हुए किराया का निर्धारण किया गया है। गोड्डा से रांची के लिए अब सीट पर सात सौ रुपये व स्लीपर में साढ़े सात सौ रुपये देना होगा, जबकि दुमका के लिए एक सौ चालीस व देवघर के लिए एक सौ साठ रुपये किराया देना होगा। बस संचालक गुड्डू यादव ने कहा कि फिलहाल यह दर तय की गई है। एक सीट व स्लीपर में एक एक ही यात्री रहेंगे। वहीं लोकल बस के संचालक में संचालन में शारीरिक दूरी को लेकर कठिनाई हो सकती है। हालांकि एक सीट पर एक ही यात्री को बैठाना है, लेकिन लोकल रहने के कारण रास्ते में यात्री चढ़ना शुरू करता है, यहां पर कठिनाई हो सकती है। कहा कि फिलहाल पहले मंगलवार को वाहन चलाया जाएगा। इसके बाद मामले को लेकर प्रशासन व परिवहन विभाग के अधिकारियों के साथ बस संचालक संघ मिलेगा, सारी बातों के अवगत कराया जाएगा। जो निर्णय आएगा सभी पालन करेंगे। गुरुवार को ग्यारह सौ साठ नए मामले के साथ राज्य में अब तक कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या छियालीस हजार तिरपन पहुंच गई। गुरुवार को मिले ग्यारह सौ साठ नए कोरोना संक्रमितों में से बोकारो जिला में एक सौ पैंतीस, चतरा में बारह, दुमका में चार, पूर्वी सिंहभूम में तीन सौ अट्ठाईस, गढ़वा में आठ, गिरिडीह में एक सौ बयालीस, गोड्डा में छह, गुमला में सत्रह, जामताड़ा में एक, खूंटी में उनचास, कोडरमा में चौवालीस, लातेहार में नौ, पाकुड़ में दो, पलामू में इकतीस, रांची में दो सौ साठ, साहिबगंज में ग्यारह, सरायकेला में इक्यासी और पश्चिम सिंहभूम जिला में सत्रह नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। देश में एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के तिरासी हजार से अधिक नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही संक्रमण के कुल मामलों की संख्या उनचालीस लाख को पार कर गई। वहीं देश में अब तक तीस लाख सैंतीस हजार एक सौ बावन लोग उपचार के बाद संक्रमण मुक्त हो भी चुके हैं। आंकड़ों के अनुसार देश में फिलहाल आठ लाख इकतीस हजार तीन सौ इकतालीस सक्रिय मामले हैं। देश में चौबीस घंटे के अंदर कहां कितने लोग मरे हैं, इस रिपोर्ट में देखिए। चौबीस घंटे के दौरान एक हजार छियानवे और लोगों की मौत की जानकारी मिली। उनमें अकेले महाराष्ट्र में तीन सौ इक्यानवे लोगों ने जान गंवाई। इसी तरह कर्नाटक में एक सौ चार, तमिलनाडु में बिरानवे, उत्तर प्रदेश में पचहत्तर, आंध्र प्रदेश में पचहत्तर, पंजाब में बहत्तर, बंगाल में पचपन, मध्य प्रदेश में तीस, बिहार में छब्बीस, दिल्ली में उन्नीस, हरियाणा में उन्नीस, छत्तीसगढ़ में सोलह, गुजरात में सोलह, राजस्थान में चौदह, जम्मू कश्मीर में ग्यारह, केरल में दस, तेलंगाना में दस, उत्तराखंड में नौ, गोवा में आठ, ओडिशा में आठ, असम में सात, पुडुचेरी में सात, झारखंड में छह, हिमाचल में पाँच, चंडीगढ़ में चार, मणिपुर में तीन, त्रिपुरा में तीन, अंडमान में एक की जान गई है।
इसके साथ ही आज के समाचारों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।